सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। पाँच अप्रैल पाप मोचनी एकादशी के दिन आपकी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए कीजिए ये नौ बेलपत्र वाला उपाय। नौ बेलपत्र इन स्थान पर समर्पित कर दीजिए। आपकी मन की कामना बोलकर बाबा आपकी कामना अवश्य ही पूर्ण करेंगे। तो वो कौन से उपाय हैं जिससे आपकी कामना पूर्ण होगी? और साथ में जब भी आप एकादशी पर जल समर्पित करें भगवान शंकर के शिवलिंग पर, तो जल समर्पित करते समय आपको ये तीन नामों का स्मरण करना है। और वो कौन से तीन नाम हैं आपको आगे की वीडियो में हम बताएँगे, पर उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, वीडियो को लाइक कर देना होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना होगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए इसको अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। तो सबसे पहला उपाय जो कि है नौ बेलपत्र वाला उपाय। नौ बेलपत्र आपके मन की कामना कर कर, आपके मन की अभिलाषा कर कर आपको समर्पित करने हैं भगवान शंकर के शिवलिंग में नौ अलग-अलग स्थानों पर। अब वो कौन-कौन से स्थान हैं, किस प्रकार से आपको बेलपत्र समर्पित करने हैं, तो देखो सबसे पहले आप जानते ही हो भगवान शंकर के शिवलिंग में सीधे हाथ पर है भगवान गणेश जी का स्थान, उल्टे हाथ पर है भगवान कार्तिकेय जी का स्थान, बीच में है ये मोटी सी लाइन माता अशोक सुंदरी, और जो जलाधारी है जिस पर शिवलिंग विराजमान है वो है माँ पार्वती का हस्तकमल, और जो ऊपर जलाधारी होती है जिससे बूंद बूंद जल भगवान शंकर पे गिरता है वो है माता और माता पार्वती और भगवान शंकर की पांच बेटियों का स्थान जो कि है जया, विषहरा, श्यामली वाली, दो तली और देव। तो अब आपको प्रत्येक बेलपत्र पर आपकी कामना बोलनी है और जो बेलपत्र आप समर्पित करोगे उसकी दिशा भी कैसी होगी वो भी आपको बताएंगे। या तो आप शिव जी के सम्मुख में यानी उत्तर की दिशा में आप खड़े हो जाएं। यदि उत्तर की दिशा में खड़े ना होकर आप दक्षिण की दिशा में खड़े होंगे तो बहुत अच्छी बात है। दक्षिण की दिशा में खड़े होकर, जो कि शिवलिंग के जस्ट पीछे की तरफ होती है, और उत्तर में अपना मुख कर कर पहला बेलपत्र समर्पित करोगे भगवान गणेश जी के स्थान पर, आपके मन की कामना करते हुए, और बेलपत्र की डंडी जहाँ से जल बहकर नीचे गिरता है उस तरफ। दूसरा जो बेलपत्र आप समर्पित करोगे वो भगवान कार्तिकेय जी के स्थान पर समर्पित करोगे, आपके मन की कामना करते हुए बेलपत्र की डंडी जहाँ से जल बहकर नीचे गिरता है उस स्थान पर। तीसरा जो बेलपत्र आपको समर्पित करना है वो करना है माता अशोक सुंदरी के स्थान पर, और उसकी डंडी भी आपको समर्पित करते समय जो बेलपत्र है उसकी डंडी आपको जलाधारी की तरफ जहाँ से जल बहकर नीचे गिरता है उधर समर्पित उस तरफ ही रखनी है। तीसरे जो स्थान है माता अशोक सुंदरी का, इस पर भी जब आप बेलपत्र समर्पित करो तो आपके मन की कामना जरूर बोले। इसके बाद में आपको चौथा जो बेलपत्र समर्पित करना है वो समर्पित करना है ये माँ आद्य शक्ति के हस्त कमल पर। तो चौथा बेलपत्र माता आद्य शक्ति माँ जगत जननी पार्वती के हस्त कमल पर, और ये जो बेलपत्र आप समर्पित करने वाले हो ये बेलपत्र इस स्थान पर समर्पित करना ताकि इसकी डंडी भी इस तरफ ही रहे जहाँ से जल बहकर नीचे गिरता है। अब आपको पांचवा बेलपत्र समर्पित करना है और वो है भगवान शंकर की पांच बेटियों का स्थान, जया, विषहरा, शामली वाली, दोतली और देव, जो कि है भगवान शंकर के ऊपर ही विराजमान, जिसमें से बूंद बूंद जल गिरता है। उस कलश के अंदर आपको पांचवा बेलपत्र समर्पित करना है। अब कुछ मंदिरों के अंदर यदि ये जलाधारी ना हो, फिर आप पूछोगे तो भैया हम ये बेलपत्र कहाँ समर्पित करें, तो उसके लिए जो मैं आपको स्थान बता रहा हूँ वो है ये जो नंदी जी है जिनका एक पैर ऊपर उठा हुआ है, इस पैर के ऊपर आपको बेलपत्र समर्पित करना है। इस बेल, इस पैर के ऊपर आपको पांचवा बेलपत्र समर्पित कर देना है। अब छठा जो बेलपत्र आप समर्पित करोगे वो समर्पित करोगे भगवान शंकर के शिवलिंग के ऊपर। छठा बेलपत्र भगवान शंकर के शिवलिंग पे समर्पित समर्पित करोगे और उसकी डंडी रखोगे आपके विपरीत प्रत्येक बेलपत्र पर आपको आपकी कामना जरूर बोलनी है। अब सातवां बेलपत्र आया समर्पित करने के लिए, तो जो सातवां बेलपत्र है उस बेलपत्र की बीच वाली पत्ती पर, कौन सी पत्ती पर, ये जो बीच वाली पत्ती पर, इस पर आपको लगाना है शहद, और शहद लगाकर इस बेलपत्र को अपने सीधे हाथ में रखकर आपकी मनोकामना बोलकर आपके मन की कामना कर कर इस बेलपत्र को चिपका देना है शिवलिंग के ऊपर, यानी शिवलिंग पर आपको इस बेलपत्र को चिपका देना है। और उसके बाद में आठवां बेलपत्र जो आपको समर्पित करना है वो करना है भगवान नंदीश्वर, यानी कि नंदीश्वर महादेव भगवान नंदी जी के ऊपर। अब इस बात का ध्यान रखना, जो आप आठवां बेलपत्र समर्पित कर रहे हो नंदी जी पे, वो उल्टा समर्पित होगा। जैसे हम बेलपत्र का चिकना वाला स्थान समर्पित करते हैं शिवलिंग पे, जैसे कि ये जो बेलपत्र है, अब इसका ये वाला स्थान हम शिवलिंग को स्पर्श कराते हुए समर्पित करते हैं, तो हमको ये वाला स्थान स्पर्श नहीं कराना शिवलिंग पे, मतलब ये वाला स्थान समर स्पर्श नहीं कराना है नंदी जी पे। हमको जो ये बेलपत्र समर्पित करना है ये ऐसा ही, जैसा कि आप ये बेलपत्र देख रहे हो, बिल्कुल सीधा का सीधा इसी प्रकार से नंदी जी के ऊपर रख देना है। ऐसा क्यों? क्योंकि जब शिवलिंग नंदी जी के ऊपर शिव जी बैठेंगे तो ये बेलपत्र इस अवस्था में रहेगा तो उनको ये बेलपत्र समर्पित हो जाएगा। तो इसलिए आठवें नंबर का जो बेलपत्र है वो ऐसा ही रखें आप जैसा कि आप इसमें देख रहे हो, सीधा का सीधा इसी प्रकार से नंदी जी के ऊपर।
नवा बेलपत्र जब हम शिव मंदिर से बाहर निकलेंगे तो शिव मंदिर से बाहर निकलते समय जो हमारा सीधा हाथ है, ये जो राइट हैंड वाला हाथ है, इस स्थान इस हाथ पर जो भगवान शंकर की चौखट है, भगवान शंकर के मंदिर का द्वार है और चौखट है, उस पर हमको नवा बेलपत्र समर्पित कर देना है। अपने मन की कामना करते हुए, अपने मन की अभिलाषा करते हुए बाबा आपकी कामना अवश्य ही पूर्ण कर देंगे। अगला जो उपाय है, वो उपाय है एकादशी के दिन। एकादशी के दिन जब भी आप भगवान शंकर के शिवलिंग पर जल चढ़ाएँ तो आपको एक नाम को तीन बार बोलना है और ये नाम आप स्क्रीन पर देख रहे हो। जब भी शिव जी पे जल चढ़ाएँ तो स्वधा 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 ये नाम तीन बार अवश्य ही बोलिए। आपके घर की परेशानियाँ, धन की समस्या या जीवन का कोई भी दुख तकलीफ और विषम परिस्थितियाँ वह पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी यदि आप प्रत्येक प्रदोष पर स्वधा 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 बोलकर जल समर्पित करते हो। अगला जो उपाय है वो है जिन व्यक्तियों का विवाह नहीं हो रहा उनको ये उपाय करना है। उपाय किस प्रकार से है? एक ले लेना है आपको बेलपत्र, एक ले लेना है शमी पत्र और एक ले लेना है आपको पुष्प, जिसमें आपको जो एक पुष्प ले रहे हो आप वो पांच पुष्पों का गुच्छ होना चाहिए। जो मंदार का पुष्प आपने देखा है, आंकड़े का पुष्प आपने देखा है, गुलाबी वाला, सफ़ेद वाला नहीं, गुलाबी वाला जो पुष्प आपने देखा है, उस पुष्प को लेना है आपको, जो कि पांच फूल एक साथ हो, पांच फूल एक साथ हो, वो गुच्छे वाला आपको एक फूल ले लेना है। अब आपको जाना है बेलपत्री के वृक्ष के नीचे प्रदोष काल में, और वो भी एकादशी के दिन। ये तीनों वस्तुएं एक एक करके आपको समर्पित करनी है बेलपत्री के नीचे। इसके बाद में आपको सात बार जल समर्पित करना है, एक ही कलश से सात बार जल समर्पित करना है। उसके बाद में सात बार जल समर्पित करने के बाद में आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र बोलना है। कितनी बार बोलना है? पांच बार। पांच बार मंत्र बोलो, सात बार जल चढ़ाओ और उसके बाद में सात बार बेलपत्र की परिक्रमा करो। पूरी परिक्रमा करनी है आपको, इसमें अर्ध परिक्रमा नहीं करनी, पूरी परिक्रमा करो बेलपत्र की सात बार। और फिर जब परिक्रमा हो जाए उसके बाद में आपको तीन में से दो वस्तुओं को वहीं छोड़ देना है और जो एक बेलपत्र है उस बेलपत्र को उठाकर आपके पूजा वाले स्थान पर, जो घर में आपका मंदिर है, पूजा का स्थान है, जहां आप प्रतिदिन आरती करते हो, उस स्थान पर बेलपत्र को रख देना है। रखने के बाद में प्रतिदिन श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करना है पांच बार बेलपत्र के सम्मुख में, यानी मंदिर के सामने खड़े होकर पांच बार जाप करना है, उसकी पूजा करनी है। तीन महीने लगेंगे, आपका विवाह निश्चित रूप से पक्का हो जाएगा। अब अंतिम उपाय इस वीडियो का, जो कि है सफ़ेद आंकड़े के पुष्प वाला उपाय। यदि आपके बच्चेदानी में कोई समस्या हो गई है, कोई गांठ हो गई है या और भी कोई आपको तकलीफ हो गई है, पेट से संबंधित या बच्चेदानी से संबंधित, तो उसके लिए आपको एक पुष्प सफ़ेद आंकड़े का, कौन सा पुष्प? सफ़ेद आंकड़े का एक पुष्प भगवान शंकर के शिवलिंग पर लगातार सात दिन एक एक पुष्प समर्पित करने हैं। और जब समर्पित करोगे तो आपको एक महादेव का नाम लेना है, और वो कौन से महादेव है? तुम्रुकेश्वर Mahadev. तुम्रुकेश्वर Mahadev का नाम लेते हुए आपको वो पुष्प समर्पित करना है शिवलिंग पर, प्रतिदिन समर्पित करना है। पाँच मिनट बाद वो पुष्प को उठाना है और किसी बहती हुई नदी के अंदर डाल देना है। अब आप बोलो भैया हमारे यहाँ पे बहती हुई नदी नहीं है तो हम क्या करें? फिर एक पात्र के अंदर जल भरो, उस पात्र के अंदर जल भरकर उस पुष्प को डाल दीजिए और उसके बाद में थोड़ी देर बाद उस पात्र का जल किसी भी वृक्ष के नीचे डाल दीजिए। आपकी बच्चेदानी से संबंधित कोई भी समस्या क्यों ना हो, वह पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। तो ये थे एकादशी के उपाय। वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तुम्रुकेश्वर Mahadev के नाम से आपकी बच्चेदानी की सारी समस्याओं को ठीक करें। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तु।